Hello friends, welcome back to my channel cook with Nazrana Nawab. और आज मैं बनाने जा रही हूँ soft and spongy pink cake. अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसके लिए मैंने बहुत लेस Ingredients यूज़ किया है ताकि आप भी बना सकें। ये है फ्रेंड्स हमारा इंग्रेडिएंट: maida one cup, oil thirty M L, four eggs, baking powder, baking soda और नमक। यहाँ पे मैं Food colour यूज़ कर रही हूँ, vanilla essence, 120 gram sugar use कर रही हूँ यानी चीनी। यहाँ पे फोर Eggs ले रहे हैं और एग योक यूज़ नहीं करना है, एग वाइट यूज़ करेंगे। तो सारे अंडे का हम पहले एग वाइट निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं एग योक मैं साइड में रख रही हूँ, उसे अभी यूज़ नहीं करना, उसे हम बाद में यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं हैंड बीटिंग मशीन यूज़ कर रही हूँ एग वाइट को बीट करने के लिए फ्रेंड्स, ताकि हमारा Cake soft एंड फ्लफ़ी बने। हमें इसे पाँच से दस मिनट के लिए बीट करना है फ्रेंड्स, जब तक ये क्रीमी टेक्सचर ना ले ले। आप देख सकते हैं बिल्कुल इस तरह का क्रीमी टेक्सचर हमें चाहिए ताकि हमारा Cake एकदम फ्लफ़ी बने। सारे ड्राई Ingredients को मिक्स कर लेंगे। हाफ कप चीनी, वन कप maida, one tablespoon baking powder, half teaspoon baking soda, one fourth teaspoon नमक। और यहाँ पे सारे ड्राई Ingredients को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारे ड्राई Ingredients को हम एग वाइट वाले मिक्सचर में मिक्स करेंगे। यहाँ पे मैं थर्टी एम एल ऑयल ले रही हूँ, four egg yolk, food colour, vanilla essence और हम इसे हैंड बीटिंग मशीन से फिर से एक और बार बीट कर देंगे। कलर पिंक नहीं आया इसलिए यहाँ पे मैं थोड़ा और कलर ऐड कर रही हूँ ताकि पिंकिश टेक्सचर मिल पाए Cake को। हमें थोड़ा थोड़ा ड्राई Ingredients मिक्स करते रहना है फ्रेंड्स और उसे अच्छी तरह से मिक्स करना। अगर हम एक बार में सारा ड्राई Ingredients ऐड कर देंगे तो Cake, Cake में लम्प्स रह जाएगा, इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा ऐड करना और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते जाना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे Cake का बैटर थोड़ा थिक हो गया है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा दूध यानी मिल्क ऐड कर रही हूँ ताकि Cake का बैटर का कंसिस्टेंसी अच्छा बना रहे। यहाँ पे मैंने लास्टली जो बचा हुआ ड्राई Ingredients था वो डाल के और थोड़ा मिल्क ऐड करके हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और हमारा Cake का बैटर कुछ इस तरह से रहेगा। ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है और आप देख सकते हैं इसमें बबल्स बन, बन चुके हैं और ये हमारा Cake का बैटर रेडी है। तो यहाँ पे मैं कंटेनर में ऑयल डाल के इसे ग्रीस कर लूँगी अच्छी तरह से। और ये मैं नॉर्मल पेपर यूज़ कर रही हूँ, यहाँ पे मैंने कोई भी बटर पेपर नहीं लिया। उसके ऊपर ग्रीस करके बैटर पोर कर देंगे और हाफ बैटर डालना है क्योंकि Cake डबल हो जाएगा फ्रेंड्स। और यहाँ एक दो बार टैप कर देंगे ताकि कोई भी एयर बबल्स ना रहे।
तो यहाँ पे मैंने बालू या नमक आप कुछ भी ले सकते हैं और इसे हम प्री हीट कर देंगे और केक के बैटर को इसमें रख देंगे। और 40 मिनट्स के बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा टूथपिक क्लियर आया, यानी हमारा केक अच्छी तरह से पक चुका है। आप कढ़ाई की जगह में प्रेशर कुकर भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। और आप देख सकते हैं हमारा केक ईज़िली डीमोल्ड हो चुका है। और आप देख सकते हैं पेपर आराम से निकल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं हुआ। और केक हमारा कितना Soft बना ये आपके सामने आप देख सकते हैं। यहाँ पे हम ब्राउन पार्ट को कट कर देंगे फ्रेंड्स, और आपको ध्यान रखना है ज़्यादा नहीं कट करना है, थोड़ा थोड़ा ही कट करना है। जिस शेप में आप केक बना रहे हैं उसी शेप में कट करें ताकि आपका केक का शेप ख़राब ना हो। और आपको ये भी दिख रहा होगा फ्रेंड्स कि केक हमारा कितना Soft एंड स्पॉन्जी बना है। बहुत आराम से इसे कट करें फ्रेंड्स, केक टूटने का भी डर रहता है। और आप देख रहे हैं इसके अंदर जो स्पॉन्जीनेस है और ये एकदम जालीदार केक बना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे अब हम फ्रोस्टिंग की तैयारी कर लेंगे। यहाँ पे मैंने हैवी क्रीम लिया है, Whipped cream, और इसे हम हैंड बीटिंग मशीन से बीट कर लेंगे पाँच से दस मिनट तक कि इसमें वॉल्यूम बने और क्रीमी टेक्सचर में आ जाए क्रीम। और आप जब इसमें मशीन डालेंगे और उसे ऊपर करेंगे तो इस तरह का आपको पिक दिखेगा, इसका मतलब आपका क्रीम रेडी है। अगर आप बाउल को पलट देंगे और तब भी ये ना गिरे तो आपका क्रीम रेडी है। और यहाँ पे मैंने रेड Food colour ऐड किया है। और यहाँ पे अब हम केक में फ्रोस्टिंग लगा देंगे। आप देख सकते हैं रेड कलर यूज़ करने से भी पिंक ही आता है और रसबेरी रेड यूज़ करने से भी पिंक ही कलर आता है फ्रेंड्स। तो आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। तो यहाँ पे हम अच्छी तरह से इक्वली स्प्रेड कर लेंगे क्रीम को। केक बहुत Soft बना था इसलिए मैंने कोई भी चेरी सिरप या फिर मिल्क ऐड नहीं किया है केक के ऊपर। अगर आप चाहें तो आप ऐड कर सकते हैं केक के ऊपर, वरना आप डायरेक्ट क्रीम अप्लाई कर दें। और यहाँ पे मैं चीनी डाल रही हूँ 1 कप, इसे कैरेमलाइज़ कर लेंगे। हमें इसे चलाते रहना है फ्रेंड्स ताकि चीनी कहीं भी जमे ना और ना जले। तो इस तरह से हम चलाते रहेंगे इसे तो ये रनी फॉर्म में आ जाएगा और हमारा चीनी कैरेमलाइज़ हो जाएगा, थोड़ा डार्क कलर आ जाएगा। और आप देख सकते हैं हमारा चीनी कैरेमलाइज़ हो गया। और हाँ फ्रेंड्स, इसे हाथ से बिल्कुल भी ना टच करें। और इस तरह मैंने एक बाउल में ग्रीस कर लिया था ऑयल और इस तरह से हम एक स्पून की मदद से इसमें कैरेमल बना लेंगे और हमें इसे धीरे धीरे निकालना है फ्रेंड्स।
और आप देख सकते हैं मैंने इसे Cake के ऊपर लगा दिया, मैंने उसे तोड़ के लगाया था। यहाँ पे मैं Food colour स्प्रेड कर रही हूँ ड्रॉपर की मदद से और जो डॉट्स है उसे मैं हार्ट शेप दे रही हूँ टूथपिक से। उसके बाद कोकोनट क्रश साइड में मैं लगा रही हूँ और आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, नॉर्मल चीज़ों से मैंने Cake बनाया है और डेकोरेटिंग के लिए भी मैंने कुछ खास यूज़ नहीं किया है, लेकिन आपका Cake रेडी हो चुका है और बहुत टेस्टी था गाइस Cake. और आप देख सकते हैं ये ईज़िली कितनी अच्छी तरह से कट हो चुका और एकदम Soft Cake बना था। अगर आपको मेरा Cake बनाने का रेसिपी पसंद आया फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, cook with Nazrana Nawab. और अगर आप मुझे इंस्टा आईडी पे फॉलो करना चाहते हैं तो my Insta ID is Nazrana Nawab Nawab. Cake बनाने के टाइम पे आपको दो तीन बातों का ध्यान रखना है फ्रेंड्स। अगर आप कढ़ाई में बेक कर रहे हैं तो 45 मिनट्स के लिए बेक करें और लो फ्लेम पे, और आपको लिड खोल के बार बार देखना नहीं है। अगर आप प्रेशर कुकर में Cake बना रहे हैं फ्रेंड्स तो सीटी को निकाल दें और 40 टू 45 मिनट्स के लिए उसे बेक करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो कमेंट करें। Thank you for watching. Stay tuned for my next recipe. Till then bye.